अरे यार, चलिए बच्चों स्वागत है आपका दोबारा से इंजीनियरिंग एकेडमी के ऑनलाइन पोर्टल पे। तो चलिए फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चंस पे आते हैं हम आपके, ठीक है, जहाँ तक हो गए थे। ओके चलिए यहाँ तक क्वेश्चंस हो गए थे आपके, फटाफट से सभी लोगों को शेयर कीजिए, फिर अगली क्लास क्वेश्चंस को करना स्टार्ट करते हैं हम। सभी बच्चों को शेयर कर दीजिए जरा, ठीक है। साउंड वाउंड ठीक है? चलिए ठीक है, आज दूसरी बुक के क्वेश्चंस हैं, तो फटाफट से शेयर कर दो यार इतना, फिर क्लास क्वेश्चंस करना स्टार्ट करते हैं हम लोग। ओके चलिए फटाफट से, चलिए बाकी लोगों को शेयर कर दो फटाफट से, फिर चलो इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए इतना, बाकी लोग जो देख रहे हैं, मैं देखूं कितने लोग दे पाते हैं जवाब इस क्वेश्चन का। ठीक है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है चलो फटाफट से, कोई बोल रहा है फोर्टी, ओके चलिए, और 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 टी पैरेलल में टॉर्क पूछा उसने, उसने बोला दो सीरीज मोटर है are connected in series to produce a torque now, ठीक है, if the motors are connected in parallel, ठीक है, द प्रोड्यूस, तो पैरेलल में अगर आप टॉर्क उनको कनेक्ट कर रहे हो तो क्या प्रभाव पड़ेगा, ठीक है भाई। और फिर क्या बोलते हैं, इसने पूछा कि जब सीरीज में तो वो टी प्रोड्यूस कर रहे थे तो इसमें कितना करेगा। चलिए जल्दी से बताइए फटाफट से, कितने बच्चे जवाब दे पाते हैं। अच्छा ठीक है, कल क्लास नहीं हुआ है, ठीक है। चलिए भाई अब इसको करना स्टार्ट करते हैं। देखो मैं बता दूं आपको, थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन दूं। टॉर्क, ठीक है, तो टॉर्क किन किन पैरामीटर्स के ऊपर डिपेंड करता है ये तो आपको पता ही है, फाई और आई ए, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं torque directly proportional to phi और आई ए, या torque is equal to K into K अलग पैरामीटर फाई और आई ए, बाकी सारे पैरामीटर्स मेरे कांस्टेंट ही है, ठीक है, आई के ऊपर डिपेंड करता है। अगर मैं बात करूं, दो केस लेके चलता हूं मैं सीरीज के लिए। चलिए, अगर मेरे पास सीरीज मोटर है ना, तो सीरीज दैट मीन जिनकी सीरीज फील्ड वाइंडिंग किसमें कनेक्टेड है मेरे पास, मोटर में कनेक्टेड है, ठीक है, सीरीज की, तो ये इस प्रकार से होगा, अरे यार, ओके, ये वोल्टेज V हो गया, ओके, और इसमें जो जाने वाली करंट है वो I हो गई। तो मुझे पता है कि अगर मैं बात करता हूं इसकी सीरीज के केस में, ठीक है, अगर मैं इनपुट पावर ड्रॉ निकालूं तो V is equal to I, या जो मैं सीरीज की बात करता हूं तो इसमें जो जाने वाली करंट है टॉर्क डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या आई ए स्क्वायर होगा, आई स्क्वायर। आई स्क्वायर क्यों? क्योंकि phi directly proportional to I तो होगा, ओके, ठीक है। अब जो मैं बात करता हूं किसकी, आई, तो यानी कि आई स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टॉर्क किसमें, सीरीज में। अगर मैं शंट में कर दूं इन्हीं को, तो इस केस में क्या होगा भाई, यहां पे जो करंट जाएगी मेरे पास ये क्या हो जाएगी, आई तो इसमें आधी जाएगी आई बाई टू, और इसमें भी करंट कितनी जाएगी मेरी, आई बाई टू, है ना। तो अगर मेरी इसमें करंट आधी आ रही तो मैं पैरेलल की बात करूं फॉर पैरेलल के लिए, तो पैरेलल के लिए तो मेरे पास जो फ्लक्स है torque directly proportional to phi और आई, ठीक है। तो आई तो कितनी होगी, आई भी मेरी आई बाई टू और फ्लक्स भी मेरे पास क्या हो गया आई बाई टू, क्योंकि इसी के सीरीज के उसमें ना जो फ्लक्स भी डायरेक्टली आई बाई टू के उसमें रहेगा, तो रिजल्टेंट कितना आ जाएगा मेरे पास, रिजल्टेंट क्या आ जाएगा आई स्क्वायर बाय फोर। ये किसका, टॉर्क पैरेलल के लिए, सीरीज के लिए ये अगर दोनों का रिलेशन निकालूंगा यानी कि पैरेलल में कितना है मेरे पास, अगर इसमें टी था तो इसमें टी बाय फोर हो जाएगा, चार टाइम्स कम होगा, तो यानी कि जो पैरेलल के लिए आएगा मेरे पास टॉर्क विल प्रोड्यूस कितना होगा, आंसर, आंसर आ जाएगा कंपैरिजन करने पे इसका इक्वेशन वन, इसका इक्वेशन टू से कंपैरिजन करने पे आंसर आएगा torque is equal to T by four, T by four नहीं, ये जितना देखा टी बाय फोर ही, ठीक है, जो रिजल्टेंट आएगा आपके पास। तो इसी के अकॉर्डिंग दे रखा आंसर कितना हो जाएगा ए, आंसर कितना हो गया आपके पास ए। कोई कंफ्यूजन है बच्चों, क्लियर है, हो जाएगा, ठीक है। चलिए कल क्लास नहीं हुआ भाई, नेक्स्ट उसमें चलते हैं अब आपके पास, ठीक है। <clears throat> चलिए।
ये तो मालूम ही होगा आपके पास जी फॉर ट्रैक्शन वर्क, यानी कि जो ट्रैक्शन वर्क के लिए यूज की जाती है आपके पास, ठीक है। ट्रैक्शन जानते हो ना, जो आपके पास रेलवे लाइंस वगैरह होते हैं वर्क के लिए, the which motor is prefer, तो डीसी सीरीज मोटर प्रीफर की जाती है। इसका आंसर हो जाएगा, देख लीजिए कौन सा है डीसी सीरीज, तो सी। ओके बच्चों, ठीक है। देखो मोटर से बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन वाले क्वेश्चन आते हैं, तो मैं पहले बता दे रहा हूँ जितनी भी एप्लीकेशन है, क्रेन, लेथ मशीन्स, ट्रैक्शन व्रैक्शन, इनसे पक्का आएगा ही आएगा एक क्वेश्चन एप्लीकेशन का। तो कौन सी मोटर कहाँ पे यूज होती है, ये चीज़ें आपको पता रहनी चाहिए भाई, ठीक है। अब कुछ, कुछ मोटर्स ऐसी भी होती है जो, जैसे कि मैं बोल दूँ कि एलिवेटर पे बहुत सी जगह आपकी सीरीज मोटर भी होती है और डिफरेंस वो कंपाउंड मोटर भी होती है, काफ़ी बुकों में वही दे रखा है। तो हम ऐसे उसमें जो उसकी रिक्वायरमेंट रहती है मैक्सिमम वाली, वो वाली मोटर को प्रीफरेंस देते हैं, वो वाला आंसर लगाएंगे हम, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होना, कोर्स काफ़ी बुकों में दे रखा है एक ही एप्लीकेशन पे दो दो मोटर्स, ठीक है। चलिए, तो क्या हो जाएगा आपके पास सी, ठीक है, DC series motor. Series motor ही क्यों? क्योंकि वहां इसका जो इनिशियल टॉर्क होता है वो बहुत हाई रहता है, ठीक है, यानी कि हैवी लोड को उठाने में बहुत इफेक्टिव रहती है। ओके बच्चों, तो क्या हो गया मेरे पास ये आंसर क्या हो गया इसका, डीसी सीरीज मोटर। ओके, और टॉर्क भी इसका क्या रहता है, आई ए स्क्वायर टाइम। तो आपने पढ़ा है टॉर्क फाई आई ए, ठीक है, तो फाई आई, फाई भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आई, तो इसलिए I into I, I A square, ठीक है। तो अगर आप करंट थोड़ी सी भी बढ़ाते हो तो टॉर्क, अगर करंट को डबल करते हो तो करंट आपका चार गुना बढ़ता है। चार गुना भी कब तक बढ़ेगा, जब तक कि वो सैचुरेट ना हो जाए। तीन गुना करते हो तो नौ गुना बढ़ जाएगा। तो हल्की सी करंट बढ़ाने पे इसका टॉर्क बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, इसलिए हम डीसी मोटर का यूज हम हमेशा वहां करते हैं जहां अधिक इनिशियल टॉर्क की आवश्यकता होती है। उदाहरण के लिए ट्रेन, और इसको कभी भी बिना लोड के नहीं चलाते हैं। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कौन सी ऐसी मोटर होती है जिससे रिलेटेड होते हैं, वो भी डिस्कस कर ले रहा हूं मैं। कौन सी ऐसी मोटर होती है कि जिसको हम बिना लोड के नहीं चलाते हैं, तो वो सीरीज मोटर होती है। इनिशियल टॉर्क इसका बहुत अधिक हाई होता है, तो जहां भी हैवी लोड होगा, ठीक है, वहां पे हम इसी मोटर्स का यूज करेंगे, क्रेन्स वगैरह एटसेट्रा, ट्रेन्स वगैरह, ठीक है भाई। Is that clear? Okay. दूसरी चीज, इसको कभी भी नो लोड पे नहीं चलाते। ऐसे ही मैं शंट मोटर्स की बता दे रहा हूँ, शंट मोटर की कभी भी फील्ड वाइंडिंग को हम ओपन नहीं करते हैं। पूछ लेते हैं कि अगर इन आ, की ओपन जो शंट मोटर है, शंट मोटर की अगर आप फील्ड वाइंडिंग को ओपन कर दोगे तो क्या होगा, तो उसमें जो करंट होगी वो बहुत तेज़ी से अधिक फ्लो होगी, क्योंकि फ़ील्ड वाइंडिंग आपने ओपन वो आ, क्या बोलते हैं कम कर दी तो उसमें कुछ ना कुछ अब सोच रहे वो जब आ, आ, क्या बोलते हैं आई ए इक्वल टू होता है V minus E B upon के आर ए, ठीक है। तो V minus E B, अब ई बी हल्का सा रेजिडुअल फ्लक्स के कारण बहुत कम होता है तो करंट बहुत तेजी से फ्लो होती है, जो कि जिस कारण मेरी स्पीड बहुत ज़्यादा हाई हो जाती है। या इस आ, ये भी समझ सकते हो एन इक्वल टू ये पढ़ाई ई बी अपॉन के फाई, फ्लक्स कम होगा तो स्पीड बहुत अधिक हाई होगी, तो इसलिए हम शंट मोटर की फ़ील्ड वाइंडिंग को कभी भी ओपन नहीं करते हैं। अब सोच रहे होंगे सर ये तो सीरीज में भी लग जाता है, तो सीरीज में जब आप ओपन करोगे तो उसमें आर्मेचर करंट भी नहीं जाएगी, लेकिन उसमें शंट मोटर में आर्मेचर करंट जा रही होगी सीरीज में, जबकि नहीं जाएगी। और जब सीरीज मोटर में करंट नहीं जाएगी that means तो वो चलेगा ही नहीं, तब उसमें टॉर्क ही नहीं बनेगा, क्योंकि शंट की जो करंट है, सीरीज की जो करंट है वही जीरो हो गई, ठीक है। ठीक है, वाइंडिंग उखाड़ उखड़ जाएगी अगर बिना लोड के चलाएँगे। ट्रैक्शन एंड क्रेन्स, चलिए ठीक है भाई, तो आ जाता है क्वेश्चंस, तो मैंने दोनों ही यहाँ पे रिलेट कर दिए हैं। ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि कौन सा ऐसा मोटर है जिसकी फील्ड वाइंडिंग को हम ओपन नहीं रखते हैं और कौन सा ऐसा मोटर है जिसको हम बिना लोड के नहीं चलाते हैं, ठीक है, और कौन सा ऐसी मोटर है जिसको हम लोड पे भी नहीं चलाते, शंट मोटर, ठीक है। चलिए अच्छा, ये है आपके पास battery charging which of following DC generator is use. तो उसके लिए हमें एक कांस्टेंट वोल्टेज वाला वो चाहिए जनरेटर, वो क्या देता है हमारा डीसी शंट जनरेटर ही देता है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा इसका बी, इसका भी आंसर क्या हो जाएगा बी, ओके। तो हो जाएगा मेरे पास answer B, DC shunt generator, DC shunt generator. DC shunt generator का भी मैं बता दूं थोड़ा थोड़ा सा इसमें, ठीक है, यानी कि एक कांस्टेंट वोल्टेज प्रोवाइड करता है, लेकिन पूछ लेता है लोड बढ़ने के साथ क्या फर्क पड़ता है, तो भाई ऐसा तो है नहीं बिल्कुल ही हमेशा कांस्टेंट देता है, लेकिन हाँ यह है कि भाई मान लो 200 वोल्ट दे रहा ना तो 205 वोल्ट दे दी, है ना, उसे लगभग कांस्टेंट ही मान लेते हैं, है ना। लेकिन क्या है हल्का सा आइडियल कंडीशन की अगर बात करें तो इसका जो वो होता है क्या बोलते हैं वोल्टेज ड्रॉप बहुत ना के बराबर होता है। आइडियल कंडीशन में जीरो होना चाहिए, लेकिन हल्का सा रहता है कुछ आर्मेचर रिएक्शन के कारण और कुछ आर्मेचर वोल्टेज ड्रॉप के कारण। ओके बच्चों, ठीक है। बाकी आप टर्मिनल सारी चीजें ना, जो क्या वोल्टेज ड्रॉप होगा क्या नहीं होगा, सारी चीजें इनके फॉर्मूले में है, ठीक है। फॉर्मूला याद रखना है, E G equal to V plus I A R A. अगर वी निकालना है तो V equal to E G minus I A R A, okay. तो बस फिर देखिए अगर आपके लोड करंट बढ़ रही है तो that means आपके आर्मेचर करंट भी बढ़ रही है, और अगर आर्मेचर करंट बढ़ रही है तो यानी कि आर्मेचर में ड्रॉप भी बढ़ रहा है, और आर्मेचर में ड्रॉप बढ़ रहा है तो आपका वोल्टेज ड्रॉप भी इंक्रीज हो रहा है।
ठीक है, और टर्मिनल वोल्टेज भी आपकी रिड्यूस हो रही है। तो तभी तो कहते हैं कि भाई लोड बढ़ने पे वोल्टेज रेगुलेशन पे क्या प्रभाव पड़ता है, तो वो आ, क्या बोलते हैं, इंक्रीज होता है, ठीक है, यानी कि पुअर होता चल जाता है। तो हो गया ये वाला क्वेश्चन भी। चलिए अब नेक्स्ट उस पे चलते हैं, इंटरपोल्स। तो इंटरपोल्स आप जानते ही हो, जो आपकी आ, उसके में लगे रहते हैं, आ, दो मेन पोल्स के बीच में जो लगे रहते हैं, ठीक है, उनको बोलते हैं। और ये increase the speed motor, increase the counter EMF, strength the main field, reduce the sparking at the commutator. तो इसका आंसर है डी। ये क्या काम करता है, ये क्वेश्चन बहुत बार आते देखा भाई, reduce the sparking at the commutator, ठीक है। तो reduce the sparking at the commutator, okay. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अब आपके पास, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फोर पोल 1200 आरपीएम डीसी लैप वाउंड जनरेटर है, 500 1520 कंडक्टर है। If the flux per pole is 0.0 weber the EMF generated. तो जनरेटेड ईएमएफ का मान बताना, ये क्वेश्चन हमने ऑलरेडी पहले भी करा रखा है इस टाइप का भाई आप लोगों को, ठीक है। वो देखिए क्या कहता है, तो जनरेटेड ईएमएफ ईजी क्या होता है, P phi Z N upon के सिक्सटी ए, ठीक है। पी दे रखा है इसने four pole, P is equal to चलिए फोर, और फाइव दे रखा है इसने, बिल्कुल दे रखा है, फाइव फ्लक्स पर पोल होता है वो, ठीक है। हो सकता है वो चारों, अगर वो चारों पोल का फ्लक्स दे दे तो चार सौ डिवाइड कर दोगे आप, ठीक है, ऐसा भी हो जाता है कभी कभी जीरो वन, है ना। और जेड नंबर ऑफ कंडक्टर्स, ठीक है, पंद्रह सौ बीस, if the, और क्या निकालना, चलिए बाकी एन दे रहा है, अच्छा एन दिया तो है यार बारह सौ, एन is equal to बारह सौ, तो क्या निकालना है इसने, जनरेटेड ई जी, रख दो वैल्यू यार, फोर इंटू फाइव की वैल्यू है मेरे पास zero point zero one into Z की पंद्रह सौ बीस इंटू एन की बारह सौ अपॉन के सिक्सटी ए। पैरेलल पाथ कौन सा है देखना है, लैप वाउंड है, लैप वाउंड यानी कि ए इक्वल टू पी के बराबर, यानी कि कितने हो गया चार, ठीक है, तो चार से तो चार कट गया, और <coughs> अब देखो, अब इसको सोल्व कर दो यार, इसकी दो दशमलव हटा दो, इंटू हंड्रेड से और मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। इससे, इससे दो जीरो काट दो, ठीक है, ये बची, इससे जीरो काट दो, ठीक है, ये काट दो, छः दूनी बारह, ठीक है, बचा क्या एक सौ बावन, यानी कि तीन सौ चार है इसमें वोल्ट, तीन सौ चार volt, okay, E G equal to. चलिए तो आंसर क्या हो गया, बी, आंसर हो गया आपके पास बी। कोई कंफ्यूजन है बच्चों? हो जाएगा, सिंपल सा सवाल था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब इसका जवाब दीजिए जरा मेरे को, ठीक है। चलिए इस सवाल का जवाब दीजिए मेरे को, क्या होगा। ये लैप वाउंड डीसी जनरेटर है, ढाई सौ, मैंने ये क्वेश्चन क्यों लिया है ये देखना आप, ठीक है। ढाई सौ, फटाफट से जवाब दीजिए इसका। ढाई सौ आर्मेचर कंडक्टर्स है, runs at बारह सौ R P M, if the generated इतना है और the then the operating flux of DC generated. चलिए बताइए, फटाफट बताओ भाई। हम्म, चलिए देखें कौन बच्चा जवाब देता है इसका। फटाफट से कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिए, मैं देखता हूँ कितने लोग कर पाते हैं और कितने लोग सही जवाब देते हैं। चलिए जल्दी से फटाफट से जवाब दीजिए। चलिए भाई फटाफट जवाब दो यार इसका, क्या आंसर होगा इसका। निकल भी पा रहा है नहीं निकल पा रहा? हम्म, पॉइंट जीरो फोर, ओके। चलिए let's see. अब देखो काफी बच्चों को ये कंफ्यूजन हो रहा होगा कि सर इसमें नंबर ऑफ पोल तो दिए नहीं है, नंबर ऑफ पोल तो नहीं दिए हैं, लेकिन अगर हम बात करें इसमें, अब इस चीज का ध्यान देना है, इसमें नंबर ऑफ पोल नहीं दिए। चलिए काफी बच्चों का आ गया, वैसे गुड जिन्होंने निकाल लिया बड़ी अच्छी बात है कि अगर नंबर ऑफ पोल नहीं दिए है तो अगर आपको इसमें घबराने वाली बात नहीं, क्योंकि लैप वाउंड की अगर आप बात करते हो तो उसमें जितने पैरेलल पाथ होते हैं ए का मान भी वही होता है और पी का मान भी वही होता है, ए इक्वल टू पी, और दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनल रहते हैं, ये और ये, यानी कि ए इक्वल टू क्या होता है पी, तो इससे तो कैंसिल हो ही जाएगा अगर मैं ए की जगह पी भी रख दूं तो, that's it. तो फॉर्मूला भी क्या बचता है, ई जी इक्वल टू फिर क्या फाइव जेड एन अपॉन के सिक्सटी बच जाता है, और आपको क्या रखना है, ठीक है, लैप वाउंड में तो यही होता है, सभी में ये होता है, ओके। और आपको क्या निकालना है, उसने फ्लक्स पूछा है, तो flux is equal to sixty into E G upon के Z N sixty into E G की वैल्यू देखना कितनी दे रखी है इसने, E M F generated E M F है 200 और अपॉन के जेड कितना दिया है उसने भाई, हम्म, जेड नहीं दे रखा क्या, 250 आर्मेचर कंडक्टर्स, वही तो 250 आर्मेचर कंडक्टर्स है और 1200 आरपीएम पे चल रहा है, दो जीरो इससे काट दो, ठीक है भाई, छः दूनी बारह, दो छिक बारह और छः से छः कट गया तो एक बटा पच्चीस और पॉइंट लगाया, एक जीरो बढ़ाया, एक जीरो एक जीरो, पच्चीस चौका सौ। ओके, तो point zero four weber, answer is, देख लो आंसर इज बी, इसका भी आंसर बी ही होगा। कोई कंफ्यूजन है बच्चों? ठीक है, क्योंकि लैप वाउंड में कैंसिल हो जाता है। ओके ठीक है, गुड, ठीक है, ये तो मालूम ही होगा आप लोगों को, खैर हो जाएगा क्वेश्चंस। चलिए, तो अब यहाँ तक तो कोई कंफ्यूजन नहीं है बच्चों को, ठीक है, इस वाले क्वेश्चंस में, ठीक है। फटाफट से यार शेयर तो कर दो, आप लोग शेयर नहीं करते पता है एक भी वीडियोस हैं, जो भी आपके ग्रुप के बच्चे हैं, दोस्त हैं, हैं या आप पढ़ाना नहीं चाहते उनको, कंपटीशन हाई हो जाएगा, हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अब आपके पास। Highest speed attains the DC shunt motor is much higher than the no load speed, much lower. जो, अ, हाईएस्ट स्पीड है अटेंड की जाती है, यानी कि पाई मतलब जो एक्सेस करता है एक तरीके से जब उसमें होती है वो किस कंडीशन में होता है, मच हायर, अधिक higher than no load speed पे, या much lower no load speed पे, आइडियली इनफाइनाइट है, equal to no load speed पे। तो हाईएस्ट जो स्पीड होती है उसकी भाई, ठीक है, जब वो नो लोड की कंडीशन में होगा। नो लोड देखो मोटर को मैंने बता रखा है, हमेशा ऐसा समझो जैसे ये आपके ऊपर, जैसे आप हो ना, आप बिल्कुल मोटर की कैरेक्टरिस्टिक के हो, अगर आपके ऊपर 10 किलो वजन है और फिर भागने को बोला या फिर 20 किलो कर दिया फिर भागने को, तो क-, कम वेट वाले के साथ ज़्यादा भाग पाओगे ना आप, है ना। तो भाई ऐसा ही मोटर्स में है, कोई भी मोटर्स हो अगर आप उस पर लोड अप्लाई कर रहे हो ना तो वो उसकी स्पीड में कमी आएगी, वो भले ही ना के बराबर कमी आए, ठीक है, अगर आप सिंक्रोनस मोटर की बात करते हो, कह रहे हैं सर उसका लोड बढ़ने के साथ और उसके साथ भी आ, कोई चेंज नहीं होता, तो आता है वहाँ पे, वहाँ पे टॉर्क एंगल में चेंज आ जाता है। जो स्टेटर और रोटर के पोल में होता है वो हल्के से पीछे खिसक जाते हैं, उसी को आप एंगल भी बोल देते हो। तो जब भी आप लोड इंक्रीज करते हो किसी भी मोटर पर तो उसकी स्पीड में कमी आती है। तो जो हाईएस्ट स्पीड होती है उस मोटर की कब मिलती है हमें? नो लोड स्पीड पर। ठीक है, नो लोड और sorry no load, no load पर, नो लोड पर, ठीक है, equal to no load speed. तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? डी। ओके बच्चों, तो आंसर क्या हो गया इसका? D, equal to no load speed, no load speed. Okay, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ठीक है, अब देखो ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जाता है भाई बच्चों। ठीक है, इसमें क्या है, the direction of rotation of a DC shunt motor can be reverse by interchange. ठीक है, डीसी शंट मोटर की आप आ, क्या बोलते हैं, जो डायरेक्शन है वो रिवर्स कर सकते हो किसके जरिए? ओके, फटाफट से मुझे इसका जवाब दो। A armature terminal, either field I और आर्मेचर, या सी, या फिर द फील्ड टर्मिनल्स ओनली। चलिए बताइए, फटाफट से बताइए। ठीक है, सही है, बट वैसे ही बहुत कंपटीशन है। चलिए भाई, अरे कोई नहीं यार, देखो कंपटीशन कितना भी हो जाए, मैं आप लोगों को बता दूँ, निकलता वही है जो मेहनत ज्यादा करता है। ठीक है, कंपटीशन बस मेहनत ज्यादा करने का हो जाता है और कुछ नहीं। ठीक है, चलिए सी बोल रहे हैं बच्चे, चलिए फटाफट बताओ, सी, डी, आइदर फील्ड और आर्मेचर। एक बच्चे ने सही जवाब दिया है। मैंने क्या बता रखा है, यहाँ पर जो डीसी मोटर है, शंट मोटर है भाई, मैंने मोटर के क्या केस बता रखे, मोटर आपने पढ़ाई नहीं फिर ढंग से। ठीक है, जब भी हम मोटर की डायरेक्शन को चेंज करते हैं, लेफ्ट हैंड रूल लेते हैं, एक मेरा मैग्नेटिक फील्ड को दिखाता है, एक किसको दिखाता है, करंट को आर्मेचर में, और एक उस पर लगने वाले टॉर्क को। तो दो में से आपको क्या है, एक ही चीज को अगर मैं बात करता हूं, देखो इसको यार कैसे भूल गए आप, एन एस, ये फील्ड है, है ना, और ये कंडक्टर है। ओके, यहां पर मोटर, ठीक है। ये हालाँकि इसमें रोटेटिंग वो लगे रहते हैं। चलिए ठीक है, तो यहाँ से करंट जाती है इसमें दूसरी, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ इस वाले की कंडक्टर की, तो इस पे जो ये मैग्नेटिक फील्ड को दिखा रहा है, ये करंट को और ये टॉर्क को, तो इस वाले कंडक्टर पे जो लगने वाला फोर्स होगा ना, ये इधर होगा, किधर होगा, इधर, ठीक है। और इस वाले पे करंट की डायरेक्शन उल्टी तो यूँ हो जाएगा, तो ये करंट की डायरेक्शन उल्टी तो इस पे जो फोर्स होगा वो अंदर की ओर, इस पे बाहर की ओर, इस पे अंदर की ओर, तो इसके घूमने वाली डायरेक्शन ये, इसके घूमने वाली डायरेक्शन ये, ठीक है। अब या तो आप यहाँ से करंट की डायरेक्शन चेंज कर दो, अगर यहाँ से करंट की डायरेक्शन चेंज करोगे इधर ये हो जाएगा, इधर ये, तो पहले इस पे जो फोर्स लग रहा था बाहर को, अब अंदर को, और इस पे बाहर को, यानी कि आपने टर्मिनल चेंज किया यहाँ से या आर्मेचर का, तो इसकी डायरेक्शन चेंज हो गई। तो लेकिन आपको ये भी ध्यान देना पड़ेगा खाली आर्मेचर को चेंज करने से होगा नहीं, अगर आपके पास पहले वाली डायरेक्शन ले लो आप, लेकिन इसी में करंट की डायरेक्शन, फील्ड की डायरेक्शन ये ना लेके ये ले लो, तो अब क्या होगा, अब क्या होगा मोटर में देखो पहले ये था ना, है ना, लेकिन इसमें अब फील्ड की डायरेक्शन देखो, इस वाले पे, इस वाले पे, इस पे जो लगने वाला टॉर्क ये है, और पहले इस पे क्या था, अंदर की ओर, यानी कि आप फील्ड पे भी अगर चेंज करोगे, या तो फील्ड को चेंज कर दो या आप आर्मेचर को चेंज कर दो, दो में से किसी भी एक टर्मिनल को अगर आप चेंज कर दोगे, ठीक है भाई, तो क्या होगा, आपके मोटर्स की डायरेक्शंस चेंज हो जाएगी, रिवर्स हो जाएगी। तो किन्हीं भी, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, बी। आंसर क्या हो जाएगा इसका, बी। ओके, क्लियर है। तो किसी भी चीज की डायरेक्शन को, तो आंसर हो गया आपके पास बी, ठीक है, आइदर फील्ड और आर्मेचर टर्मिनल, ठीक है, और आर्मेचर टर्मिनल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं आपके पास, ठीक है। एसी सीरीज मोटर्स में are built with the few turns, यानी कि कुछ ही टर्न्स यूज करते हैं, एज पॉसिबल टू रिड्यूस। तो जो एसी सीरीज मोटर होता है उसमें हम कुछ ही टर्न्स लेते हैं, ऐसा क्यों होता है भाई, ठीक है। तो रिड्यूस, तो फ्यू टर्न्स लेने से क्या होता है, इसकी रिएक्टेंस जो है आपकी वो कम होती है, रिड्यूस कम होती है। तो आंसर क्या हो जाए इसका, बी। आंसर क्या हो गया इसका, बी। तो किस चीज को रिड्यूस करने के लिए, रिएक्टेंस को, रिएक्टेंस को। ओके बच्चों, तो कोई कंफ्यूजन है यहां तक, हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The poles of DC machine are often laminated to reduce. तो ये तो मैंने बता रखा है, लेमिनेशन जहाँ भी होगी ना, आंख बंद करके लगा देना, वो चाहे आप सिंक्रोनस मोटर में करो, किसी में करो, ट्रांसफार्मर में करो, जनरेटर में करो, मोटर में करो, किसी भी उसमें करो, तो वो जो लेमिनेशन होती है आपके पास एडी करंट लॉस को रिड्यूस करने के लिए होती है। तो आंसर होगा आपके पास क्या है, ए। आंसर क्या हो गया, ए, एडी करंट। ठीक है, तो ये मैं ट्रांसफार्मर में नहीं लूंगा फिर ये वाला क्वेश्चन, ओके, उसमें न्यूमेरिकल ले लेंगे। तो भाई इसमें क्या करना पड़ेगा आपको, एडी करंट लॉस रिड्यूस, आ, करने के लिए आपको क्या करते हैं, आ, जो है लेमिनेट करते हैं पोल्स। ठीक है, चलिए हो गया वाला क्वेश्चन। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of following motors can work satisfactorily on both AC और डीसी? तो जो एसी और डीसी पे काम कर सकता है वो मोटर बताना भाई आपको। तो पढ़ा है ये मोटर, ऐसी मोटर क्या बोलते हैं आप, यूनिवर्सल मोटर। और ये मोटर कौन सी होती है मेरे पास, सीरीज मोटर होती है। डीसी सीरीज मोटर को ही हम एसी यूनिवर्सल मोटर भी बोलते हैं या यूनिवर्सल मोटर। ये मोटर्स क्या करती है मेरे पास, एसी और डीसी दोनों पे ऑपरेट हो जाती है। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, ए। ये बहुत ज्यादा आता है। ठीक है, सीरीज मोटर। ठीक है, हालांकि कुछ चेंजेस करने पड़ते हैं हमें क्योंकि, अ, एसी मोटर्स बनाते टाइम, ठीक है, क्योंकि उसमें जो मेरे पास, अ, hysteresis loss, eddy current loss increase, iron losses के कारण। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अब। चलिए जरा मैं इंक डाल लूँ, आप इसका जवाब दीजिए, मैंने बता रखा है इसका क्वेश्चंस मैंने पहले डिटेल में बता रखा है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना, फटाफट से इसका जवाब दीजिए। ओके, चलिए भाई क्या होगा, the commutator in a DC machines act, ये मैंने हालांकि बता रखा है लेकिन क्वेश्चन दोबारा आया है, वैसे मैंने बता रखा है एक्सप्लेन करके, जल्दी फटाफट से बताओ ए बी सी डी में से कौन सा आंसर, फटाफट से। बी बी बी, चलिए और बी और बी और बी, ठीक है, और कोई और? डी, एक बच्चे ने डी बताया। चलिए आंसर will be D. मैंने बता रखा डीसी मशीन बोला है उसने, उसने मोटर जनरेटर बोला ही नहीं, मोटर जनरेटर उसने बोला ही नहीं भाई। मैंने क्या बता रखा, मोटर के केस में अगर आप बात करते हो किसकी, कम्यूटेटर की, तो मोटर के केस में क्या करता है, मोटर में सप्लाई तो आप डीसी देते हो बट अंदर एसी हो जाती है, यानी कि डीसी को जब वो एसी में कन्वर्ट करता है तो ऐसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, इन्वर्टर। आपके घरों में क्या बोला जाता है उनको, इन्वर्टर। इन्वर्टर बैटरी से आपके घरों में ही तो चलाता है, तो वो क्या करता है डीसी को, लेकिन यहाँ पे हम मैकेनिकली रेक्टिफायर भी बोलते हैं इसे, लेकिन मैकेनिकली इन्वर्टर भी बोल सकते हैं मोटर के केस में। ओके, तो यानी कि इन्वर्टर की तरह भी काम कर रहा है और रेक्टिफायर के भी, तो इसलिए आंसर डी होगा, आइदर ए और बी, या तो ए या फिर B, but depend on the machine. Motor है तो ये मेरे पास ए होगा और जनरेटर है तो आंसर मेरा बी होगा। कोई कंफ्यूजन है किसी बच्चे को यहाँ तक? ठीक है, इस क्वेश्चन पे ध्यान देना है, बच्चे बहुत गड़बड़ कर देते हैं। ठीक है, ओके, चलिए, तो ये क्वेश्चन आने के बावजूद भी गड़बड़ कर देते हैं। ठीक है, तो इस चीज का ध्यान रखना है आप लोगों ने। तो आंसर क्या हो गया, डी। ठीक है, आइदर ए और बी, ये तो कर ही लोगे यार आप। ठीक है, ये रखो ए और बी, ठीक है, ऑप्शन के अकॉर्डिंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं आपके पास। ठीक है, the purpose of using dummy coil in DC machine, ये भी आ जाता है आपके पास भाई कि डमी कॉइल का यूज हम डीसी मशीन में क्यों करते हैं, तो ये देखा जाए तो bring the mechanical balance of armature को, यानी कि उस पर मैकेनिकल बैलेंस बना रहे, ठीक है, इसलिए हम इसका यूज करते हैं। आंसर क्या होगा, सी। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा, bring the mechanical balance of armature. चलिए ठीक है, हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अब आपके पास। The number of six pole DC machine with, ये क्वेश्चन भी बहुत बार आते देखा है मैंने, ठीक है, या वेव वाइंड में आ जाएगा या लैप वाउंड में आ जाएगा। ठीक है, सिक्स पोल वेव वाउंड दे रखा है, देखो armature, the number of brush required. तो चलिए फटाफट से बताइए कितना होगा इसका आंसर, इसका आंसर बताइए जल्दी फटाफट से कितना होगा। ठीक है, ओके, चलिए <coughs> जल्दी जवाब दीजिए यार। ठीक है, वेव वाउंड है, वेव वाउंड में that means मेरे पैरेलल पाथ कितने होंगे, केवल दो। अगर दो पैरेलल पाथ तो मुझे दो ब्रुश की आवश्यकता होगी, तो answer is two, A is equal to answer is A और ये हो गया टू। कोई कंफ्यूजन है? चलिए, the commutator segment of a DC machine are made of, तो ये किसका बना होता है भाई commutator segment DC machine hard drawn copper का। हार्ड का क्यों? ठीक है, अब देखो ये भी क्वेश्चन आ जाता है मेरे पास, आंसर हो गया इसका बी, हार्ड ड्रॉन कॉपर। ठीक है भाई, अब इसमें एक सवाल ये भी आता है, देखो आपके पास hard drawn copper, that means यानी कि जो मेरे पास कम्यूटेटर सेगमेंट होते हैं, कम्यूटेटर सेगमेंट जो रोटेटिंग पार्ट होता है उस पर लगे रहते हैं, घूमते रहते हैं और उनके ऊपर ब्रुश इनबिल्ट होता है। ठीक है, अब ये भी आता है कि ब्रुश मजबूत होता है या आपके कम्यूटेटर सेगमेंट, तो क्या करते हैं बताइए। ठीक है, तो ये भी आ जाता है। तो मैं बता दूं जो आपके हार्ड ड्रॉन कॉपर है, हार्ड, हार्ड इसलिए बनाया जाता है ब्रुश से ज्यादा क्योंकि जब चीज कोई खराब होगी, अब देखो जो फ्रिक्शन रहेगा मेरे पास किसमें, मोटर में और ब्रुश में, ये रोटेट करता रहेगा। ठीक है, ये और मेरी जो फिंगर है इनको आप ब्रुश समझ सकते हैं, रोटेट करेगा। तो जब ये रोटेट कर रहा है तो हीट प्रोड्यूस हो रही है, तो डैमेज ये भी होगा, फ्रिक्शन के कारण ये भी हो सकता है। तो डैमेज कौन सा होगा, जो ज्यादा अधिक सॉफ्ट होगा। तो सॉफ्ट हमारा ब्रुश रहता है कंपेयर टू किसके, कम्यूटेटर सेगमेंट के। ऐसा इसलिए भी कि जब चेंज करे तो भाई मेरा ब्रश खराब हो, मेरे कम्यूटेटर सेगमेंट ना खराब हो, वो ज्यादा भी होंगे और लॉस भी उनमें ज्यादा रहेगा। तो केवल वहां पे दो ब्रुश ही खराब होंगे, ना कि मेरा पूरा कम्यूटेटर का सेगमेंट। तो इसलिए हम इसको हार्ड ड्रॉन कॉपर का भी बनाते हैं। ओके, क्लियर है? चलिए, तो आंसर इसका हो गया मेरे पास बी, यहां तक क्लियर है? ठीक है, मिडिल में मीका फिल खिला हुआ होता है, हाँ यार वो तो इंसुलेशन के लिए करते ही आप फिल। ठीक है, चलिए भाई अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ठीक है, the EMF induced, ये सारे क्वेश्चन आए हुए हैं, पर्टिकुलर बुक से लिए गए हैं किसी, और अच्छे क्वेश्चन हैं। डीसी जनरेटर एसएससी जेई 2014 का क्वेश्चन है अभी। ठीक है, EMF induced DC shunt generator is 230 volt, armature resistance इतना, if the armature current is 2 ampere, terminal voltage बतानी है आपको। अब देखना है क्या जनरेटर है, तो निकाल दोगे यार आप, है ना। जनरेटर, that means generator के केस में इक्वेशंस क्या रही, terminal voltage E G is equal to V, plus K I A R A, और वी पूछा है V is equal to E G minus K I A R A, that is terminal voltage. ये क्या है मेरे पास, टर्मिनल वोल्टेज। ओके, तो ई जी की वैल्यू देखना भाई, ई जी दे रखा है क्या इसमें, जन, आ, ई एम एफ इंड्यूशन 230 वोल्ट दे रखा है, ठीक है, 230 वोल्ट जनरेट करता है। आर्मेचर रेजिस्टेंस है तो आर्मेचर करंट is 200 ampere, तो 200 इंटू आर ए भी दे रखा है इसने, तो सिंपल सा 0.1, तो ये तो 230 माइनस के 0.1 से करोगे तो 20 आ जाएगा और 210 वोल्ट। आंसर देख लीजिए कौन सा हो जाएगा, बी। तो आंसर क्या हो गया आपके पास, बी। ओके बच्चों, क्लियर है या कोई कंफ्यूजन है? हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिए अब। चलिए भाई, अब क्या है, ठीक है, the rated speed of given, ठीक है, जो है आपके पास rated speed given DC shunt motor is 1050 RPM to run the machine at 1200 RPM the following speed control scheme will be. तो भाई देखो भाई, इसने क्या बोला है आपको कि एक शंट मोटर है और वो 1050 आरपीएम पे चल रहा है, तो रन the machine at 1200 RPM पे चलानी है, तो कौन सा मुझे स्पीड कंट्रोल स्कीम यूज करनी चाहिए या होगी। तो यहाँ पे एक बात मैं हिंट दे रहा हूं आपको, यहाँ पे केवल स्पीड को हमें अप करना है, डाउन नहीं करना है, है ना। तो जो सस्ता पड़े उससे कर सकते हैं हम, जो सस्ता और अच्छा हो, है ना, क्योंकि वेरिएबल फ्रीक्वेंसी में अगर आप फ्रीक्वेंसी, अ, जो है चेंज करोगे तो उसके लिए तो आपको काफ़ी चीज़ें बदलनी पड़ेगी। और मैं बात करूँ आर्मेचर रेजिस्टेंस कंट्रोल की, तो उससे तो मेरे पास देखा जाए तो रेजिस्टेंस को इनबिल्ट करो, कम करना पड़ेगा उसमें भी, आ, या फिर वोल्ट लियोनार्ड मेथड। लेकिन जो फील्ड रेजिस्टेंस मेथड है एन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, मुझे पता है शंट मोटर है, ठीक है, एन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या होता है, डायरेक्टली नहीं सॉरी इनवर्सली प्रोपोर्शनल, ठीक है, N inversely proportional to one upon K phi, ठीक है। तो वन अपॉन के फाई होता है, तो अगर फ्लक्स कम होगा तो स्पीड मेरी कम होगी। तो फ्लक्स, फील्ड फ्लक्स को थोड़ा कम कर दो आप और स्पीड आपकी इंक्रीज हो जाएगी। तो यानी कि मैं बोल सकता हूँ इसमें फील्ड रेजिस्टेंस कंट्रोल। तो अगर मैं फील्ड के रेजिस्टेंस को इंक्रीज कर दूँगा, अब इसमें पूछेंगे रेजिस्टेंस को घटा गया बढ़ा गया, तो आपको तो फ्लक्स कम करना है। That means अगर मैं बात करूँ फ्लक्स की बात करूँ मैं, तो I directly proportional to flux, अगर ये कम तो ये भी कम, या flux directly proportional to I, ठीक है। एक्चुअल में ये था, ओके, ठीक है। तो चलिए, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, बी। जब मेरे पास आर एस एच का मान इंक्रीज होगा then flux का मान रिड्यूस होगा, फ्लक्स का मान रिड्यूस होगा तो एन का मान इंक्रीज होगा। तो यानी कि मैं बोल सकता हूं इसे आंसर हो जाएगा C, field control method. Field control या फ्लक्स कंट्रोल मेथड ही बोलते हैं। तो चलिए फील्ड रेजिस्टेंस मेथड व्हाटएवर जो भी है इसमें, ओके, क्लियर है। हाँ, वार्ड लियोनार्ड मेथड से हो जाएगा, पर हमने कहा कि जो सस्ता पड़ता है, जो अच्छा होगा उससे करेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप, आ, क्या बोलते हैं, फ्रीक्वेंसी से नहीं कर सकते, कर सकते हो, लेकिन फिर बहुत सारी चीज़ चेंजेस करने पड़ते हैं ना, ठीक है। अब फ्रीक्वेंसी कैसे बढ़ाओगे, दिक्कत ही है ना, पोल्स वगैरह फिर उनको काफ़ी और उसके मैन्युफैक्चरिंग उसमें चेंज करने पड़ेंगे फिर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अभी देखो इसमें क्या था, हमने क्वेश्चंस निकाला था, ठीक है। अब यह है टू जो है DC series motor connected in series और I draw कर रही from the supply at the speed N when the same motors are connected in parallel, ठीक है, और current taken I the supply the speed of each motors, ठीक है, स्पीड ऑफ ईच मोटर्स। जल्दी बताओ फटाफट से आंसर क्या होगा, ठीक है। एक सेकंड जल्दी से फटाफट से मुझे इसका क्वेश्चन का आंसर बताइए आप लोग कि क्या होगा, ठीक है।
चले भाई, तो, तो देखो अगर मैं बात करूं इसमें स्पीड ऑफ ईच मोटर की, एक मोटर की पूछी इसने, तो अगर मैं स्पीड की बात करूं यहां से एन इनवर्सली प्रोपोर्शनल तो यहीं से पता चल जाएगा आर फाइव, तो पैरेलल में करंट तो मेरी आधी हो जाएगी। क्या एक मोटर की ना अगर करंट आधी हो गई that means मेरे पास फ्लक्स भी क्या हो गया, करंट आधी हो गई सीरीज मोटर को तो करंट आधी हो गई तो मेरे पास फ्लक्स भी हाफ, और जितना ये हाफ ये टू टाइम्स हाफ तो टू टाइम्स इंक्रीज, तो यानी कि पहले स्पीड एन थी तो अब कितनी हो जाएगी मेरे पास टू एन हो जाएगा। तो आंसर देख लीजिए क्या हो जाएगा, सी। आंसर कितना हो जाएगा, सी। ओके, तो यानी कि टू एन हो जाएगी, N is equal to, sound आ रही है, आंसर कितना है इसमें सी टू एन। ओके बच्चों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अब आपके पास। अब देखो, in motor starters are used, जो मोटर में स्टार्टर होते हैं उनका यूज करते हैं हम, इंक्रीज the starting torque या limit the state current, starting current, only A only B, ठीक है, या बोथ ए और बी या नन ऑफ these. चलिए बताइए फटाफट से इसका आंसर बताइए। ठीक है भाई, तो भाई स्टार्टर का यूज हम क्यों करते हैं, पहली चीज अगर स्टार्टर ना लगाएं तो होगा क्या, ये भी एक सोचने की बात है, क्यों, क्यों लगा रहे हैं हम स्टार्टर भाई, ना भी लगाएं तो, तो क्या हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए भाई एक इक्वेशंस लेते हैं, उदाहरण से समझते हैं उसको। अगर मैं बात करूं स्टार्टर, वैसे तो करंट लिमिट के करने के लिए करते हैं हम, ठीक है, तो आंसर तो इसका हो जाएगा बी, आंसर तो हो जाएगा इसका बी, ठीक है, यानी कि to limit the starting current, to limit the starting current. ठीक है, अब स्टार्टिंग करंट को कैसे limit, I A armature current is equal to क्या होता है, वी माइनस के ई बी अपॉन के R A. R A very less, बहुत कम होता है, लगभग पॉइंट फाइव टू वन ओम तक ले लो, चलो अप्रोक्सीमेट, है ना। अब मान लो वी 200 वोल्ट है और इनिशियल कंडीशन में यानी कि शुरू में जब मोटर घूमता नहीं तो एन is equal to क्या होते हैं जीरो, एन जीरो तो ई बी भी जीरो, और इस केस में फिर I A is equal to V upon के आर ए। वी 200 वोल्ट है, मान लो ये 200 वोल्ट है और ये आर ए पॉइंट पाँच, तो ये तो 400, एम्पियर करंट, 400 एम्पियर करंट बहुत ज्यादा हैवी होगी, बहुत ज्यादा हैवी, डैमेज हो जाएगा, जल जाएगा आर्मेचर। ओके, तो उससे बचने के लिए हम क्या करते हैं, स्टार्टर का यूज करते हैं ताकि वो इनिशियल कंडीशन की करंट, ये एग्जाम्पल है बस, ओके, इनिशियल कंडीशन की करंट, इनिशियल कंडीशन में जो करंट फ्लो होगी उसको कंट्रोल कर सके। ठीक है, चलिए, तो आंसर करेक्ट है सबका, सबको क्लियर हो गया, सबको समझ आ गया भाई बच्चों। बाकी नेक्स्ट उसमें चलते हैं, अब नेक्स्ट उसमें देखिए क्या कहता है। ठीक है, for the production of induced EMF the field system of an electric machine, वो बताइए, चलिए फटाफट से इसका जवाब दे दिए कि यानी कि ईएमएफ प्रोड्यूस करने के लिए जो फील्ड सिस्टम होता है इलेक्ट्रिक मशीन का कहाँ होता है, मस्ट बी स्टेटर पे होना चाहिए, या स्टेटर या रोटर किसी में भी, या रोटर पे, या कोई से में भी नहीं। चलिए बताइए, अब इतना तो भरोसा है डी तो होगा ही नहीं, चलो है ना, अब तुम्हारे पास एक वो कम हो गया। चलिए बताइए जल्दी से इसका जवाब फटाफट से बच्चों, कितने बच्चे देख पाते हैं, देखें हम आंसर क्या लगाओगे। बहुत सी बार हमें पता रहता है लेकिन हम कंफ्यूज रहते हैं, कौन से आंसर ऐसे ही लगते हैं, है ना। डेली दो क्लास लाइव रहती है भाई ये आपकी, देख सकते हो आप, आठ बजे से दस बजे तक। मे बी स्टेटर और रोटर बी बोल रहे हैं, कोई बच्चा ए बोल रहा है, चलिए दो काफ़ी बी भी बोल रहे हैं, कोई रोटर कोई, ओके। चलिए भाई अब देखो भाई, उसने बोला है, अगर बात करें अब क्वेश्चन को ढंग से पढ़ते हैं, उसने बोला है कि ईएमएफ ऑफ इलेक्ट्रिक मशीन, तो इलेक्ट्रिक मशीन तो मेरे पास जनरेटर भी है, सिंक्रोनस मोटर भी है, सिंक्रोनस जनरेटर भी है, ऑल्टरनेटर सब है, डीसी जनरेटर भी है, डीसी मोटर भी है, है ना। तो भाई अगर मैं बात करूँ ऑल्टरनेटर की, तो ऑल्टरनेटर पे तो जो फील्ड सिस्टम होता है मेरा वो रोटर पे होता है, है ना, और आर्मेचर स्टेटर में होता है। तो यानी कि वहाँ तो मेरे पास रोटर पे होता है, लेकिन अगर मैं डीसी मशीन की बात करूँ तो वहाँ पे जो फील्ड सिस्टम होता है स्टेटर पे होता है। तो यानी कि वहाँ पे तो एसी में किस पे हो गया वो, रोटर पे, और डीसी में किस पे हो गया, स्टेटर में। ओके ठीक है, तो यानी कि मैं बोल सकता हूँ दोनों में ही होता है, यानी कि स्टेटर भी हो सकता है रोटर भी, डिपेंड ऑन द मशीन। तो यानी कि आंसर क्या होगा इसका, मे बी स्टेटर और रोटर, तो आंसर हो जाएगा इसका बी, आंसर हो गया इसका B, may be रोटर और स्टेटर। ओके बच्चों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब आपके पास जिनका बी था उनका जवाब सही था, ठीक है। The number of conduct, conductors of a compensating winding in a DC machine, तो मैंने बताया था कंपनसेट का मतलब ही होता है हर्जाना देना, तो आर्मेचर रिएक्शन वगैरह रिड्यूस करने के लिए हम कंपनसेटिंग वाइंडिंग का यूज करते हैं, ठीक है। और क्या था उसमें, हाँ इसके वो पूछ रखा है इसने, is always the number of armature conductors ज्यादा होते हैं, is always the less than armature conductors, may be less than more than, तो हमेशा कम होते हैं इसके नंबर ऑफ ना आर्मेचर से। तो, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, is always less than the number of conductors per pole, तो पर पोल कंडक्टर से कम ही होते हैं हमेशा, तो जो कंपनसेटिंग वाइंडिंग होती है, और इसकी वो भी आर्मेचर के साथ सीरीज में कनेक्ट रहती है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, बी। आंसर क्या हो जाएगा, बी। चलिए इसमें मैं लिख नहीं रहा, काफी लेंथी सा है, ठीक है। तो भाई द दो डीसी मशीन है 500 kilowatts each are test Hopkins test, ठीक है, मेथड द पावर इनपुट। तो ये तो ratings power input DC machines, ये तो टू, अ, मशीन है 500 ईच टेस्टेड बाय 500 किलोवाट की, लेकिन इसमें हमें लॉसेस वगैरह नहीं दे रखे हैं, तो that means भाई लॉसेस नहीं दे रखे और पैरामीटर्स भी नहीं दे रखे, that means हम इसमें फाइंड आउट नहीं कर सकते हैं, तो डाटा इनसफिशिएंट है, तो आंसर होगा मेरे पास नन ऑफ these. तो आंसर क्या हो गया मेरे पास, नन ऑफ these, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं आपके पास, ठीक है। The speed of series motor at no load is, तो नो लोड पे मैंने क्या बता रखा भाई, सीरीज मोटर की स्पीड नो लोड पे कभी ऑपरेट नहीं करते, बहुत हाई, बहुत हाई, सबसे अधिक हाई क्या हो सकते हैं, इनफाइनाइट। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, टी, इनफाइनाइट, ठीक है भाई। चलिए इंफिनिटी, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं आपके पास। The field flux of DC motor can be control to, तो फ्लक्स कंट्रोल के जरिए जो फील्ड फ्लक्स कंट्रोल है उसके जरिए आप क्या कर सकते हो, केवल स्पीड को हम बढ़ा ही सकते हैं, पढ़ा भी हमने, क्योंकि फ्लक्स को, ठीक है, आप फ्लक्स को जो फील्ड फ्लक्स है उसे बढ़ा तो सकते नहीं, कम ही कर सकते हो कि N directly proportional to, sorry inversely proportional to, तो फ्लक्स मेरे पास कोई ऐसी जड़ी बूटी तो है नहीं भाई उसमें कि मैं इंक्रीज कर दूँगा, उसके लिए मुझे टर्मिनल वोल्टेज बढ़ानी पड़ेगी जो कि मेरे पास फिक्स रहती है, ओके, ठीक है। तो यानी कि ये मेरे पास रिड्यूस ही होगा, और ये रिड्यूस होगा तो मेरी स्पीड इंक्रीज ही होगी। तो यानी कि इस control to achieve the speed lower than the rated speed is the higher than the rated speed. तो 2017 में अभी अभी क्वेश्चन आया है, तो आंसर हो जाएगा बी। तो इस मेथड का यूज हम केवल स्पीड को अधिक, अधिक स्पीड को अचीव करने के में ही करते हैं, ठीक है बच्चों, कोई कंफ्यूजन है यहाँ तक above the rated of speed? ठीक है, चलिए चलिए भाई, एक मोटर है आपके पास, shunt motor takes five ampere, the running, running, क्या बोलते हैं, रनिंग लाइट, ठीक है, ओके, शंट फील्ड रेजिस्टेंस इतना है, द आर्मेचर रेजिस्टेंस है आपके पास पॉइंट दो, what is the driving power. तो ड्राइविंग पावर क्या होती है, जो मेरे आर्मेचर को घुमा रही होती है, उसी को हम ड्राइविंग पावर बोलते हैं भाई। तो ड्राइविंग पावर जो मोटर में जो ड्राइविंग पावर होती है वो क्या होती है, ड्राइविंग पावर जो होती है, पहले ना वह फॉर्मूला लिख लो, उससे आपको आइडिया लग जाता है मुझे क्या क्या चीज़ें फाइंड करनी है बस। ड्राइविंग पावर इजकल टू होते E B into I A, है ना भाई, E B into I A. तो है आपके पास कुछ चीज़ें, शंट मोटर है, मोटर है ना, अच्छा, तो इक्वेशंस दूसरी लगेंगी इसमें जनरेटर की उल्टी। तो मेरे को क्या निकालना, आई ए भी नहीं दे रखा है इसने, टेक से I L. चलो मैं डायग्राम बना देता हूँ, उससे चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी और अच्छा और क्लियर हो जाएगा आपका। ठीक है, टेक से 100 वोल्ट, ठीक है, 5 एम्पियर की करंट ले रहा है वो, ठीक है भाई, और 5 एम्पियर की करंट ले रहा है, शंट फील्ड रेजिस्टेंस 50 ओम, ठीक है, और आर्मेचर का रेजिस्टेंस 0.2 ओम। चलिए अब हमको क्या चाहिए, ड्राइविंग, एक तो आई ए चाहिए और ये हो जाएगी I L, तो आई ए निकल जाएगी मेरे पास, 5 तो इधर आ रही, इसकी निकाल दो, इसका अक्रॉस 100 वोल्ट है ना, तो इसकी करंट तो पता चल गई मेरे को, I S H कितनी, 100 बटे पचास, तो यानी कि 2 एम्पियर। तो अगर इसमें 2 एम्पियर जा रही तो इसमें जाने वाली कितनी होगी, 3, तो निकालने की जरूरत नहीं, आई ए आ गया आपके पास, तो आई ए कितने आ गया, 3 एम्पियर भाई, ओके ठीक है। अब ई बी निकालना मोटर में, we equal to क्या होता है, ई बी प्लस के आई ए आर ए, तो मेरे को तो ई बी निकालना ना, तो वी माइनस के आई ए आर ए, ठीक है। तो वी सौ इंटू आई ए, तीन एम्पियर करंट जा रही इंटू पॉइंट टू ओम, तीन दूनी छः पॉइंट सिक्स, तो ये तो आ गया ninety nine point four, into कर दिया मैंने, माइनस था ninety nine point four E B. चलिए भाई तो कर दो अब E B ninety nine point four into I A कितने थे, 3, तो यार ये हो गया तीन चौक बारह, नौ तिया सत्ताईस और एक अट्ठाईस, कैरी टू, नौ तिया सत्ताईस और दो उनतीस, दशमलव दो सौ अट्ठानवे पॉइंट इतने वोट। तो दो सौ अट्ठानवे वोट लगभग लगभग वही मान लिया हमने, टू नाइन्टी एट वोट। तो आंसर क्या हो गया भाई? बी। आंसर क्या हो गया आपके पास? बी। कोई कंफ्यूजन है बच्चों यहाँ तक? हो जाएगा भाई। हम्म, ठीक है ना, कोई कंफ्यूजन यहाँ तक? ठीक है, हाँ टू आ रहा है, अप्रोक्सीमेट ले लेंगे हम। ठीक है, तो चलिए बाकी के क्वेश्चंस हम कल करेंगे, आज के लिए इतना ही रखते हैं। ठीक है, और सभी क्वेश्चंस हम कल करेंगे फिर से। ठीक है, तो सभी लोग लाइव रहिएगा और शेयर कर दो करो यार अपने साथियों को। ठीक है, कोई कंफ्यूजन तो नहीं यहाँ तक? तो चलिए आप सभी को good nights and thank you so much. Okay.